हेलो स्टुडेंट्स आज हम इंग्लीश ग्रामर का पहला टोपिक पढ़ेंगे वो है आलफाबैटिकल ओडर ओके आप सबको पताएं इंग्लीश आलफाबैट्स में कितने लेटर्स होते हैं? कितने होते हैं? कितने लेटर्स होते हैं? 26 कौन गों से होते हैं? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, M, O, P, Q, R, F, T, U, V, W, W, X, Y, Z तो आपको पताएं कितने होते हैं? 26 और वो सब आपको पताएं ओके नाव आप मुझे ये बताएं कि वावेट्स कितने होते हैं आलफाबैट्स में? वावेट्स कितने होते हैं? आपको पताएं कितने होते हैं? वावेट्स हैं? A, E, I, O, U वावेट्स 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 कितने होते हैं? वावेट्स वावेट्स कौन कोच पताएं? A, E, I, O, U ना यह 5 के अलबा A, E, I, O, U यह 5 वावेट्स है उसके अलबा बागी जो दिये करे हैं? यहां के वह सब क्या है? कॉनसोर्नेंट्स और कितने चॉनसोर्नेंट्स, होगे? हमारे टोडल्स लेट्सलोर कितने हैं? 26 इसमें से 5 वावेज गए तो कितने हुए है? 21 तो इसमें है? 21 Here I have brought some letters Q, D, I, P, L, Z यहाँ पे मैंने कुछ letters लिखे हुए जैसे की Q, D, I, P, L, Z अब हमें क्या करना है? इसको हमें alphabetical order में हमें arrange करना है We have to arrange these all letters into alphabetical order means what? alphabetical order means what? We have to arrange them into A, B, C, D, Y हमें इसको A, B, C, D के हिसाब से arrange करना है तो सबसे पहले हमें क्या देखना है? यहाँ पे A है फॉर्स लिखना है तो A दिया गया है? नहीं B दिया गया है? नहीं C दिया गया है? नहीं B दिया गया है? हाँ तो हम क्या लिखें करना है? सबसे पहले D उसके पाद क्या पहे? E E दिया गया है? नहीं F दिया गया है? नहीं G दिया गया है? नहीं H दिया गया है? नहीं आई दिया गया है हाँ यहाँ पे हमें आई दिया गया है तो हम क्या निखेंगे यहाँ पे आई फिर जे दिया गया है नहीं के दिया गया है नहीं एल दिया गया है हाँ तो हम यहाँ पे क्या निखेंगे एल फिर क्या दिया गया है M, M दिया गया है, नहीं, N दिया गया है, नहीं, O दिया गया है, यहाँ पे, नहीं, T दिया गया है, यह, P यहाँ पे दिया गया है, तो P लिखेंगे, फिर Q दिया गया है, हाँ, तो यह रा, Q अगो लिखेंगे यहाँ पे, Q, और फिर लास्ट में क्या बचा, Z, तो हम यहाँ यह हमने क्या किया? D, I, L, P, Q, Z यह सारे हमने इसको alphabetical order में arrange किया What we had done? We had arranged all these letters into alphabetical order अब हम दूसरा example देखें I have written over here N, A, Z, J, W, G, C, S Now, as we had done in first example like that way we have to find these whole letters into alphabetical order जैसे कि हमने first example में किया हुआता सारे letters को alphabetical order में arrange किया हुआता वैसे ही हमें यह सारे letters को भी alphabetical order में arrange करना है तो सबसे पहले किया दिया रहा है? A, तो यहां पर अड़िक A है तो हम क्या लिखेंगे यहां के? A, फिर B आया है, लिखा हुआ है यहां पर नहीं, तो B नहीं लिखेंगे फिर C, यहां पर दिया है तो हम C लिखेंगे यहां पर, इसके बाद B, फिर E, F, G, यहां पर दिया रहा है तो यहां पर दिया रहा है, फिर K, फिर L, फिर M, फिर N तो N हम यहां पर दिया रहा है अभी O, P, Q, R, S तो S यहना पर हमें दिया गया है तो S पिते हैं अभी आपर पूरी आपर शिदी नहीं देखने हैं तो मैं देखना है W और Z दो बाट्स बचले तो W पर में आता है Z पर में आता है Alphabetical order में के आता है? W तो डाइरेक नहीं पर में दो लिदो और लास्ट नहीं देखने हैं Z Now, we will see 3rd example of it As we had done in 1st and 2nd example We have to arrange these all letters into alphabetical order जैसे कि हमने 1st and 2nd example में किया हुआ वैसे ही हमने ये 3rd वाले example में हमें ये सारे letters को alphabetical order में arrange करना है तो कौन कौन से letters है? B R V L Z H O T P अभी हम रहेंगे alphabetical wise So, what is the false letter in alphabetical order? A Is it given or you are? No यहां पे हमें A दिया गया? नहीं है फिर हम देखेंगे B Yes तो B हमें यहां पे दिया गया है तो क्या दिखिने हैं यहां पे? B उसके बाद है C C दिया गया है यहां पे? नहीं D D दिया गया है यहां पे? नहीं E E दिया गया है यहां पे? नहीं F F दिया गया है यहां पे? नहीं G दिया गया है यहां पे? नहीं H हाँ हमें H यहां पे दिया गया है हम यहां पे next लिखेंगे H I दिया गया है? नहीं J दिया लिया है नहीं K दिया लिया है यहां पे नहीं L दिया लिया है हाँ हम यहां पे L लिखे ले After that it is L It is given No L It is given No O Yes O is given over here So we will write O After that T Yes So we will write P After that Q No R Yes So we will write R After P Then S It is not given Then T Yes So we will write T over here Now what is left V and Z Two letters are left So what will come first V or Z Yes It will come V So first we will write V And after that We will write Z So what is Alphabetical order We have to Add all these Letters Into Alphabetical W Means A, B, C, D, Y This is called Alphabetical Order A, B, C, D, Y A, B, C, D, Y A, B, C, D, Y